Sai Ram everyone, welcome to मेरे साई। आशा करती हूँ साई कृपा से आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज का ये वीडियो बहुत ख़ास है क्योंकि ये वीडियो साई कृपा से, साई के अनुमति से बना रही हूँ, क्योंकि साई चाहते हैं कि उनके सभी भक्त, सभी बच्चे खुश रहें, उन्हें ज़िंदगी में जो चाहिए उनकी मनोकामना पूरी हो जाए। कल 26 दिसंबर है, कल दत्ता जयंती है और इस खास दिन को ध्यान में रखते हुए आज आप सभी के साथ बात करूंगी Sidda Mangalam Stotram के बारे में। एक चमत्कारी stotram जो आपके हर वैध इच्छाओं को, मैं फिर से कहती हूँ, आपके सभी वैध इच्छाओं को पूरी करती है। आगे बढ़ने से पहले आप सभी से मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि इस वीडियो को कहीं पे स्किप करिएगा नहीं, क्योंकि अगर आप स्किप करते हैं तो ये मंत्र क्यों इम्पोर्टेंट है, इसका सिग्निफिकेंस क्या है, अहमियत क्या है, आप समझ नहीं पाएंगे। इसीलिए इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक ध्यान से, मन से सुनिएगा, ठीक है। आप सभी साई भक्त ये ज़रूर जानते हैं कि श्री साई दत्ता अवतार हैं और Sripada Srivallabha अर्थात भगवान दत्ता ने खुद बताया है Sidda Mangalam Stotram के बारे में। आप सभी को रिक्वेस्ट करूंगी कि इस फोटो को बहुत ध्यान से देखिए। बीच में है प्रभु दत्तात्रेय और साइड में जो सिद्ध पुरुष है, ठीक है, वो है प्रभु दत्ता के पांच अवतार। यहाँ हम Sripada Srivallabha के बारे में बात कर रहे हैं जो प्रभु दत्ता के पहले अवतार हैं और वे हमें Sidda Mangalam Stotram के बारे में बताते हैं कि क्यों, कैसे ये stotram का पाठ करना चाहिए। तो आप पिक्चर को ध्यान से देखिए, यहाँ पे प्रभु दत्तात्रेय के पांच अवतार हैं, जहाँ पहले अवतार है Sripada Srivallabha और पांचवें अवतार है श्री साई। तो कौन सी मनोकामना पूरी होती है इस stotram के पाठ करने के बाद? ये stotram आपके सभी वैध इच्छाओं को पूरी करती है। जैसे कि अगर आपकी शादी नहीं हो रही है, आपको संतान प्राप्ति का सुख नहीं मिल रहा है, अच्छी नौकरी नहीं मिल रही है, प्रमोशन चाहिए मिल नहीं रहा है, अपना घर बनाना है पर बन नहीं रहा है, इत्यादि, ठीक है, ऐसे अगर आपके प्रॉब्लम्स हैं और आप सल्यूशन चाहते हैं तो Sidda Mangalam Stotram का पाठ ज़रूर कीजिए। कभी-कभी कुछ घरों में बुरे कर्मों के कारण या फिर नेगेटिव एनर्जीज होने के लिए शुभ काम नहीं हो रहे हैं, तो ये नेगेटिव एनर्जीज दूर करने के लिए ये stotram का पाठ कीजिए। घर में सब शुभ काम जो रुका हुआ है वो सफल हो जाएगा। ओके, बस आप सब इतना जान लीजिए कि सबको ये stotram पाठ करने का सौभाग्य प्राप्त नहीं होता है। ये stotram सिर्फ वही पाठ करते हैं जिनको Sripada Vallabha अर्थात दत्ता अर्थात साईं खुद चुनते हैं, जिनके ऊपर प्रभु दत्तात्रेय का विशेष आशीर्वाद होता है। अब बताती हूँ कि कैसे करें इस चमत्कारी stotram का पाठ।
इस stotram का पाठ आप कभी भी कहीं भी कर सकते हैं, लेकिन शुरुआत करने के लिए सबसे सबसे अच्छा समय मंगलवार है, सबसे शुभ दिन। अगर आप 40 दिन का व्रत करेंगे तो गुरुवार का दिन भी बहुत अच्छा माना जाता है। अब बताती हूँ आप सभी को कि Sidda Mangalam Stothram का जो व्रत होता है वो कैसे किया जाता है। बहुत ही सरल विधि है, बहुत ही सरल विधि। आप अपने मन की इच्छा श्री दत्तात्रेय को बताइए और संकल्प लीजिए कि आप 40 दिन तक रोज़ Sidda Mangalam Stothram का पाठ करेंगे। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास दत्ता दत्ता या साईं का फोटो होना चाहिए, आप मन ही मन उन्हें याद कर सकते हैं, ठीक है। और उन्हें याद करके आप अपनी मनोकामना उन्हें बताइए और ये stotram का पाठ कीजिए। ये stotram का पाठ आप सुबह भी कर सकते हैं, आप शाम को भी कर सकते हैं। ये stotram 9 स्टैंजा का है, इसे 11 बार पाठ करना होता है, ठीक है, जिसे पाठ करने में आपको सिर्फ 20 मिनट लगते हैं। मैं फिर से थोड़ा इलेबोरेट करके आपको समझा दूं। आप बैठते हैं Sidda Mangalam Stothram पाठ करने के लिए, 9 स्टैंजा वाला ये stotram है, आपको एक ही बार में बैठ के ये 11 बार पाठ करना पड़ता है, ठीक है। ऐसा नहीं कि आपने सुबह को बैठ के एक मतलब नौ एक बार पढ़ लिया फिर शाम को एक बार कर लिया, ऐसा नहीं। आप सुबह को ये पाठ कर सकते हैं या फिर शाम को पाठ कर सकते हैं, पर जब भी आप पाठ करेंगे ये टोटल stotram आपको 11 बार पाठ करना पड़ेगा। क्लियर? 40 दिन तक पाठ करने के बाद 41वां दिन आप अपने सामर्थ्य अनुसार अन्नदान कीजिए। अगर अन्नदान नहीं कर सकते तो Sripada Vallabha को सूजी का हलवा प्रसाद में चढ़ाइए। That's all, ठीक है। अब इस stotram का पाठ करने से आपको क्या फ़ायदा मिलता है मैं आपको बताती हूँ। रोज़ इस stotram का पाठ बहुत लाभदायी है। आपके सभी बाधा विपत्ति को टाल देती है, आपके सभी मनोकामना पूरी करती है। ये stotram आपके सभी कष्टों को, बाधा को दूर करता है, जितने भी विपत्ति है, विघ्न है, सबका नाश करता है ये stotram. आप Sripada Srivallabha के आशीर्वाद प्राप्त करते हैं और घर में आपके सब कुछ, सब कुछ शुभ होता है, आपके सभी वैध इच्छाएं पूरी होती हैं। Guru Sripada Srivallabha के शब्दों में जो कोई भी इस दिव्य साईं सॉरी Sidda Mangalam Stothram का पाठ करते हैं वो अपने पास, अपने आसपास सिद्ध पुरुषों की उपस्थिति महसूस करते हैं। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगी आप सभी को, जिनको ये शिकायत होती है ना कि साईं क्यों नहीं मेरी सुन रहे हैं, मुझे मेरा मन चाहा जॉब नहीं मिल रहा, घर नहीं मिल रहा है, संतान प्राप्ति का सुख नहीं मिल रहा है, ये वीडियो आप सभी के लिए है। मैंने बहुत सरलता से एक्सप्लेन किया है कि क्या है Sidda Mangalam Stothram, क्यों पाठ करना चाहिए, इसका फल क्या है। प्लीज़ फॉलो कीजिए, पाठ कीजिए Sidda Mangala Stothram. कल थर्स ट्यूसडे है, कल दत्ता जयंती है और इससे शुभ अवसर Sidda Mangala Stothram पाठ करने का या फिर stotram पाठ करना स्टार्ट जो आप करेंगे, इससे अच्छा दिन आपको नहीं मिलने वाला। कल दत्ता जयंती है, तो इसीलिए मैं आज ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर ये वीडियो अपलोड कर ली हूँ ताकि आप सभी stotram पढ़ें और आपके वैध इच्छाएं पूरी हो जाएं। मैं लिंक पे आ, मतलब डिस्क्रिप्शन पे एक लिंक डाल रही हूँ जहाँ पे stotram लिखा हुआ है, आप देख के पढ़ सकते हैं। और एक आ, वीडियो मैंने अपलोड किया था कल Sidda Mangala Stothram, जहाँ पे मैंने Sidda Mangala Stothram रिसाइट करके अपलोड किया है। अगर आप चाहते हैं तो आप वो भी सुन सकते हैं। बस प्रभु दत्ता से, साईं से यही मेरी मनो प्रार्थना है कि आप सभी के मनोकामना वो जल्द से जल्द पूरी करें। जय साई राम।